Hello everyone, welcome to Min's recipes. आज हम बात करेंगे इसबगोल के बारे में। इसबगोल एक तरह से मेडिसिन का काम करता है, ये बहुत सी बीमारी से छुटकारा दिला देता है। तो क्या होता है इसबगोल, ये भी जानना ज़रूरी है। तो जब भी आप मार्केट में जाएंगे इसबगोल ख़रीदने तो आप देखेंगे कि बिल्कुल लाइट वेट में हल्का वाइट कलर का एक छोटे भूसी की तरह से आटे से चोकर निकलता है, जस्ट लाइक वैसा ही वो दिखता है, लेकिन कलर जो है वाइट होता है। इसका जो वैज्ञानिक नाम है वो है प्लांटागो ओवाटा और इसका जो पौधा है वो गेहूं के पौधे की तरह दिखता है। जब आप इसके जहाँ इसको उपजाया जाता है अगर वहाँ हम जाके देखें तो ये गेहूं के पौधे की तरह दिखता है, लेकिन धीरे धीरे उसमें गेहूं जैसे आता है कली उसमें, और उसके बाद धीरे धीरे छोटे छोटे बीज बनते हैं, फिर वो बीज जो है सूख के इसबगोल बनता है। तो ये जो है बहुत ही बढ़िया काम करता है हमारी बॉडी के लिए, बहुत सी चीज़ों में ये बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। तो आज हम यही बात करेंगे कि इसबगोल के फ़ायदे क्या-क्या हैं और कैसे इसे हम खा सकते हैं। इसबगोल एक तरह से लैक्सेटिव का काम करता है, इसमें फाइबर की मात्रा बहुत ज़्यादा पाया जाता है और साथ में ये कोलेस्ट्रॉल को बढ़ने नहीं देता है। और ये बहुत से रोगों में जैसे कि कब्ज, दस्त, मोटापा, डिहाइड्रेशन, डायबिटीज़ के जैसे जो बीमारियां हैं उनमें बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। तो जिनको कब्ज की समस्या है, बहुत सारा प्रॉब्लम है कब्ज को लेकर, तो उनको खाली पेट सुबह सुबह इसबगोल चावल जब हम धो लेते हैं उसके पानी के साथ, यानी कि चावल जब पहले फर्स्ट टाइम धोते हैं हम और उसका जो पानी निकाल के हम फेंक देते हैं, उसको आप एक गिलास ले लीजिए और उसमें एक से डेढ़ चम्मच इसबगोल डाल के थोड़ी देर के लिए छोड़ दीजिए। जब ये बिल्कुल उसमें अच्छे से मिक्स हो जाए उसको आप खाली पेट पीजिए। ये बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है और ये मैंने अपने मतलब पर्सनल लाइफ में देखा है। हमारी फैमिली में कुछ लोग ऐसे इसको लेते थे और जिनसे कि उनको बहुत ही फ़ायदा होता था। इसी तरह से अगर किसी को डाइजेशन की प्रॉब्लम है तो आप इसबगोल का सेवन कर सकते हैं। और इसमें जो सॉल्यूबल और इनसॉल्यूबल दोनों तरह का फाइबर मौजूद होता है वो हमारी बॉडी के लिए बहुत अच्छा होता है और पाचन क्रिया को ये मजबूत बनाता है। इसी तरह से इसबगोल जो हम रोज़ लेने लगें तो हमारा जो कोलेस्ट्रॉल लेवल है वो बहुत ही बैलेंस में रहता है, तो इससे ये भी एक फ़ायदा होता है। अगर आप डायबिटीज़ से परेशान हैं, अगर किसी को टाइप टू डायबिटीज़ है तो उनके लिए भी बहुत ही फ़ायदा होता है, क्योंकि इससे क्या होता है कि जैसे वेट कम करना या फिर भूख ज़्यादा लगना उसको भी कंट्रोल करता है, तो इसके लिए भी बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। कुछ लोग वेट लॉस करना चाहते हैं तो उनको अपनी बॉडी को डिटॉक्स करना होता है, तो ये बहुत ही नेचुरल तरीका होगा हमारे बॉडी को डिटॉक्स करने का। बहुत ही ज़्यादा फ़ायदे होते हैं इससे और स्पेशली वही खाली पेट अगर आप इसको लेंगे तो बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा होता है। इससे हमें भूख लगना कम और हमारी बॉडी में एक एनर्जी लेवल बना रहता है।
इसमें मौजूद फाइबर गैस्ट्रिक एसिड को कम करके पाचन क्रिया को भी ये सही रखता है। अगर किसी को कफ की परेशानी हमेशा बनी रहती है तो वो भी इसबगोल को यूज़ कर सकते हैं, खा सकते हैं और इवन दूध में भी डाल के आप इसको खा सकते हैं, बहुत से तरीके से खा सकते हैं। एक चम्मच आप ऐसे सूखे इसबगोल को लेकर गर्म पानी भी पी सकते हैं। तो बहुत तरीके होते हैं आपके खाने पीने के इसके। अगर किसी को दस्त की प्रॉब्लम है तो दही के साथ इसको आप यूज कर सकते हैं। तो एक कटोरी दही में दो चम्मच इसबगोल डाल करके आप इसको खाएं तो कब्ज से बहुत ही जल्दी राहत मिल जाता है। तो ये है बहुत सारे इसके फ़ायदे और इसका यूज़ करने का तरीका भी मैंने आपको बताया कि खाली पेट लेना इसको सबसे ज़्यादा अच्छा माना जाता है और ये वाकई में बहुत ही अच्छा फ़ायदा देता है। तो I hope कि ये वीडियो आपको पसंद आए, कुछ हेल्प में आए। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.